यूट्यूब का नोटिफिकेशन आता है, व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन आता है, हम तुरंत वहां पर रिप्लाई देना शुरू कर देते हैं, देखना शुरू कर देते हैं। ऑन ऑन एवरेज एक इंडियन पर्सन, एक करेक्टर है jethalal, और jethalal एक बार एक ट्रिप पर गए थे। क्या क्या फैक्ट्स आपके माइंड में जनरेट हो रहे हैं उनको नोट करें, चाहे वो सेल्स को लेकर हो, ग्रोथ को लेकर हो, करेंगे तो अपने प्रोडक्टिव टाइम को इंप्रूव कर पाएंगे। दुनिया के सफल लोग अपने प्रोडक्टिव टाइम को इंप्रूव करते हैं। हाय फ्रेंड्स, आज आपको कुछ बताने से पहले मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछना चाहता हूं जो आपको ये सोचने पर मजबूर कर देंगे कि इसके बारे में मैं क्या सोचता था, मुझे तो इस बारे में पता ही नहीं था। और कुछ बहुत सारे ऐसे फैक्ट्स जिन्होंने रियल लाइफ एक्सपीरियंस के साथ इन बात को प्रूव किया है, उसके एग्जाम्पल मैं आपको देने वाला हूं। तो आइए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, do you think more capable people work more than you? क्या आपको ऐसा लगता है कि आपसे ज्यादा कैपेबल लोग आपसे ज्यादा काम करते हैं? अगर हाँ, तो इस प्रश्न को आप नोट कीजिए। Do you think you are multitasking? क्या आपको ऐसा लगता है कि आप एक मल्टीटास्किंग पर्सन हैं, आप बहुत सारे काम एक साथ कर लेते हैं? यदि हाँ, तो आज का वीडियो आपके लिए है। Do you think no one can do this work better than you? क्या आपको ऐसा लगता है कि ये जो काम, जो भी काम आप कर रहे हैं वो आपसे बेहतर आपके अलावा कोई और नहीं कर सकता? यदि आपका जवाब हाँ है तो ये वीडियो आपके लिए है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में ना बहुत सारे लाइफ लर्निंग लेसन के माध्यम से आप समझ पाएंगे। उससे पहले एक बहुत वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूं। फ्रेंड्स, आप लोगों को पता है कि मैं अक्सर अपने ट्रेनिंग वीडियोस में, अपने यूट्यूब चैनल पर बहुत सारे कोर्सेज को सेल करने का काम नहीं करता हूं, क्योंकि ये मेरे लिए कप ऑफ टी नहीं है। मेरे लिए केवल कोर्सेज सेल करना इनकम का जरिया नहीं है। मेरी कंपनी है मेटास ओवरसीज लिमिटेड, जिसमें हम स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं और एक्सपोर्ट करते हैं। लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग मेरी कंपनी में कॉल करते हैं और पूछते हैं कि सर आपके इस एक्सपीरियंस को हम कैसे ग्रैब कर सकते हैं। तो जो लोग ऑन रिक्वेस्ट मेरी कंपनी में कॉल करते हैं उन लोगों के लिए मैं कोर्स सिलेबस डिजाइन करता हूं और उनकी ज़रूरत के हिसाब से उनको कोर्स डिलीवर करता हूं। जनरली इस कोर्स की फीस मैं one lakh fifty thousand rupee charge करता हूं और ये कोर्स ऑन डिमांड मेरे पास रहता है, बीस लोगों का बैच रहता है। लेकिन आप जानते हैं कि मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके। तो बहुत सारे लोगों की ऐसी रिक्वायरमेंट आई कि सर हम भी अपनी कंपनी को एक लिमिटेड कंपनी बनाना चाहते हैं, हम भी एक कॉर्पोरेट कल्चर में जाना चाहते हैं, हम भी एक्सपेंशन करना चाहते हैं, हम भी एक बहुत बड़ा ब्रांड बनना चाहते हैं। तो मुझे लगा कि उनके लिए भी मुझे कुछ करना चाहिए। तो अनअकैडमी का एक वेंचर है ग्राफी, उन्होंने हमें कॉन्टैक्ट किया और कहा कि सर आप जो ये valuable course H N I client, high network income clients के लिए डिजाइन करते हैं ना, हम ये चाहते हैं कि ये कोर्स एक सामान्य जन के लिए भी हो, तो प्लीज़ मेरा रिक्वेस्ट है कि ये कोर्स आप हमें दीजिए। तो अनअकैडमी से हमने टाइप किया बिजनेस ग्रोथ स्ट्रेटेजी का ये कोर्स, जिस कोर्स की फीस मैं एक लाख पचास हज़ार रुपये चार्ज करता हूं इंडिविजुअल पर्सन से, वो कोर्स सिर्फ आठ हज़ार फीस में आप लोगों के लिए अनअकैडमी पर अवेलेबल है।
लेकिन अगर आप मेरी कंपनी का brand Mettas, M E T T A S, Mettas coupon code use करते हैं तो ये भी आपको 50% Discount पे मिलेगा, मतलब 4000 में मिलेगा। इसकी पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाने वाली है। तो आइए शुरू करते हैं आज का कंप्लीट कोर्स एंड वीडियो। तो हम बात कर रहे थे कि लाइफ में ऐसी क्या galtiyan हैं जो हम कर लेते हैं जिसकी वजह से हम ग्रोथ की ओर नहीं जा पाते। सबसे पहली मिस्टेक होती है one degree मिस्टेक। कहते हैं ना, एक डिग्री से क्या फर्क पड़ता है, एक छोटी सी गलती से क्या फर्क पड़ता है, क्या एक बड़ी गलती होने के बाद ही हमारे जीवन पर कोई प्रभाव पड़ेगा? आप एक प्रोग्राम देखते हैं तारक मेहता का उल्टा चश्मा, उसमें एक कैरेक्टर है jethalal, और jethalal एक बार एक ट्रिप पर गए थे। उन्होंने क्या किया, उन्होंने राजस्थान में कच्छ से जैसलमेर की यात्रा करने का प्लान किया, वो भी ऊंट पर। और सिर्फ एक डिग्री मिस्टेक उन्होंने की, और जब एक डिग्री मिस्टेक की ना तो कई किलोमीटर चलने के बाद वो जैसलमेर की जगह पाकिस्तान में पहुंच गए और पाकिस्तान पुलिस ने उनको अरेस्ट कर लिया। छोटी सी मिस्टेक, एक डिग्री मिस्टेक। फ्रेंड्स, कई बार हमारे जीवन में ऐसी छोटी छोटी मिस्टेक कर जाते हैं जिसकी वजह से फ्यूचर में ग्रोथ पॉसिबिलिटी जो हमारी होनी चाहिए वो नहीं होती है। चलो, ये तो एक प्रोग्राम की बात रही, एक स्क्रिप्टेड प्रोग्राम था जिसमें एक एंटरटेनमेंट के लिए तारक मेहता के उल्टा चश्मा स्क्रिप्ट में इस तरह का एक कैरेक्टर दिखाया गया। लेकिन आप जानते हैं हमारे देश के एयरफोर्स के एक जवान अभिनंदन जी, अभिनंदन जी एक मिशन को कंप्लीट करते करते सिर्फ एक डिग्री मिस्टेक से, गलती से उनका जो लैंड था वो पाकिस्तान में हो गया और पाकिस्तान आर्मी ने, पाकिस्तान के जो सोल्जर्स थे उन्होंने उनको अरेस्ट कर लिया। हिंदुस्तान पूरे विश्व में बहुत शक्तिशाली देश के रूप में उभर कर आगे बढ़ रहा है और हिंदुस्तान के इंटरनेशनल प्रेशर की वजह से अभिनंदन को देश में वापस भेजा गया। तो फ्रेंड्स, कहते हैं ना, one degree mistake is not a small mistake. यह आपकी पूरी लाइफ को कोलैप्स कर सकती है या आपको एक ऐसे स्थान पर लाकर खड़ा कर सकती है जिसके बारे में आपने सोचा नहीं था। इसीलिए ज़रूरत है अपने जीवन में अपनी mistakes को पहचानने की और छोटी छोटी mistakes को रेक्टिफाई करते करते लाइफ में आगे बढ़ने की। दूसरी इंपॉर्टेंट बात जिस पर हमें हमेशा फोकस करना चाहिए वो क्या है, on the spot performance. Friends, क्या होता है कि लाइफ में ना मौके बार बार नहीं मिलते हैं, लेकिन जब भी आपको मौका मिले तो वहां पर आपकी परफॉर्मेंस बहुत बेस्ट होनी चाहिए। आप जानते हैं हमारे देश के बहुत अच्छे रेसलर्स हैं जिन्होंने हमारे देश का नाम पूरे विश्व में रोशन किया है। रवि दहिया एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप में उन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया, लेकिन रवि दहिया ने ही टोक्यो ओलंपिक में सिल्वर मेडल हासिल किया। और यही बात मैं करता हूं बजरंग पुनिया की, तो उन्होंने टोक्यो ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल लिया। इसका मतलब ये नहीं है कि एक ही व्यक्ति की काबिलियत में अंतर है, इसका मतलब ये नहीं कि इन दोनों व्यक्ति की काबिलियत में बहुत बड़ा अंतर है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो जो गोल्ड मेडल हासिल करने वाला होता है या साथ में सिल्वर मेडल हासिल करने वाला होता है, उन दोनों के जीतने की पॉसिबिलिटी में माइक्रो सेकंड का या माइक्रो पॉइंट्स का डिफरेंस रहता है। इसका मतलब दोनों समान रूप से काबिल होते हैं, बशर्ते ऑन द स्पॉट उनकी परफॉर्मेंस में क्या डिफरेंस रहा, यह बात उनकी जीत पर निर्भर करती है।
फाइन। इसका मतलब अगर आप अपनी लाइफ में एक चीज को अचीव कर लें और उसी को पकड़कर बैठ जाएं तो आप कभी भी ग्रोथ पॉसिबिलिटी की ओर नहीं जाएंगे। जरूरत क्या होगी? ब्रेक योर ओन रिकॉर्ड्स, अपने ही रिकॉर्ड्स को तोड़कर आगे बढ़ने की जरूरत है। आपने जो अपनी लाइफ में अपने बिजनेस को लेकर छोटे-छोटे गोल बनाए हैं, उन गोल्स को अचीव करो, उन रिकॉर्ड्स को ब्रेक करो, उससे बड़े टारगेट को बनाओ, बड़े टारगेट को फिर ब्रेक करो, अचीव करो और नेक्स्ट रिकॉर्ड बनाओ। रिकॉर्ड लगातार बनाते रहें। उसके बाद इंप्रूव योर स्किल। ऐसा नहीं है कि बजरंग पुनिया अगर ब्रॉन्ज मेडल लेकर आए हैं तो वो ब्रॉन्ज मेडल पर भी रहने वाले हैं, वो निरंतर प्रैक्टिस करते हैं। एक जिम में जहां मैं वर्कआउट करता हूं, एक दिन बजरंग पुनिया जी का रिक्वेस्ट आया कि सर मैं भी वहां पर आना चाहता हूं, और वो आए और उन्होंने मेरे साथ वर्कआउट किया। मैंने उनके साथ वर्कआउट किया, क्योंकि मैं जिम में पहले था इसलिए मैंने कहा कि मैंने उनके साथ वर्कआउट किया। तो मैं देख रहा था कि वो लगातार प्रैक्टिस करते हैं। दो घंटे के वर्कआउट में हम तब भी कई बार बीच बीच में रुक जाते हैं, वो कंटिन्यू प्रैक्टिस करते हैं, कॉन्सेंट्रेशन के साथ करते हैं और अपनी स्किल्स को हमेशा इंप्रूव करने पर काम करते हैं। यही बात हर व्यक्ति पर लागू होती है। अगर आप अपने बिजनेस में अपार संभावनाएं हासिल करना चाहते हैं ना, तो आपको अपनी स्किल्स में इंप्रूवमेंट करना होगा। इसीलिए improve your skill, know your mistakes. आप किस प्लेटफॉर्म पर क्या मिस्टेक कर रहे हैं उसको जब आप ठीक तरीके से पहचान लेंगे ना, तो आप अपने आप को इंप्रूव भी कर पाएंगे और उन mistakes को अवॉइड करके लाइफ में आगे भी बढ़ पाएंगे। रवि दहिया इसके बेस्ट एग्जाम्पल है, जय सिंह पुनिया इसके बेस्ट एग्जाम्पल है, और बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स जो कभी रैंक में बहुत पीछे थे, फिर उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल लिया, फिर उन्होंने सिल्वर मेडल लिया, फिर उन्होंने गोल्ड मेडल लिया और कई बार गोल्ड मेडल लिया, और फिर दोबारा एक छोटी सी मिस्टेक हुई, वापस उनके पास सिल्वर या ब्रॉन्ज मेडल रह गया। तो फ्रेंड्स, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप वर्तमान में किस परिस्थिति में हैं, फर्क इस बात से पड़ता है कि क्या आप अपने लक्ष्यों को हासिल करने के लिए अपनी mistakes को पहचानने के लिए तैयार हैं, क्या आप on the spot best performance देने के लिए तैयार हैं। Right time and right direction, सही समय पर सही दिशा में जाने पर ही आप अपने जीवन में आगे बढ़ पाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे आप बिजनेस में हो, आप प्रोफेशन में हो, आप गेम्स में हो, आप सोशल लाइफ में हो, आप पर्सनल लाइफ में हो, आप फैमिली लाइफ में हो, आपकी डायरेक्शन हमेशा राइट होनी चाहिए। फाइन। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है? नो योर mistakes, अपनी गलतियों को पहचानो। फ्रेंड, जो लोग अपनी गलतियों को पहचानते नहीं है ना और सेम गलती लगातार करते हैं, वो जीवन में कभी सफलता हासिल नहीं करते। हेनरी फोर्ड का नाम आपने सुना होगा, फोर्ड कंपनी के जनक या संस्थापक। हेनरी फोर्ड ने जब पहली बार गाड़ी बनाई और गाड़ी बनाने के बाद उसको ड्राइव किया तो उन्होंने देखा कि एक ब्लंडर मिस्टेक उन्होंने कर दी है। और वो मिस्टेक क्या थी कि गाड़ी में फ्रंट गियर तो है लेकिन बैक गियर नहीं है। गाड़ी को बैक करने के लिए गाड़ी से उतरकर धक्का मारकर पीछे करना पड़ता था। लेकिन उन्होंने अपनी मिस्टेक को इंप्रूव किया। इंप्रूव करने के साथ साथ उन्होंने अपने थॉट्स, अपने आइडियाज और फैक्ट्स को नोट किया। प्रॉब्लम क्या है कि हमारे माइंड में ना रेगुलर आइडियाज आते हैं। एक साइंस के रिसर्च के अनुसार ये पता लगा कि एक व्यक्ति के दिमाग में साठ हजार थॉट्स पर डे आते हैं, लेकिन सिक्सटी थाउजेंड थॉट्स में से कितने थॉट्स उसको याद रह जाते हैं, ये भी एक सोचने वाली बात है। इसीलिए आपके मन में यदि कोई भी विचार आता है तुरंत अपने विचार को नोट करें। आपके मन में किसी भी काम को करने का कोई नया आइडिया जनरेट होता है तो उसको नोट करें। आपने देखा कि उन काम को करने में क्या क्या फैक्ट्स प्रूव हो चुके हैं उनको नोट करें। क्या क्या फैक्ट्स आपके माइंड में जनरेट हो रहे हैं उनको नोट करें, चाहे वो सेल्स को लेकर हो, ग्रोथ को लेकर हो, एक्सपेंशन को लेकर हो, या किसी तरह की प्रॉब्लम के सॉल्यूशंस को लेकर हो। तो इसीलिए write your thoughts, ideas and facts. कहते हैं ना, out of mind is always known as out of sight. एक बार जो चीज दिमाग से निकल गई वो चीज दोबारा आपके सामने आने वाली नहीं है। इसीलिए ईश्वर ने यदि वो आइडिया आपके माइंड में फीड किया है तो तुरंत उसको इंप्लीमेंट करें, उसको नोट डाउन करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Next, avoid distractions. प्रॉब्लम क्या है, हम में से बहुत सारे लोग ना हमेशा डिस्ट्रैक्शन के चारों ओर घिरे पड़े हैं। हम कुछ भी करते हैं ना, कोई ना कोई डिस्ट्रैक्ट करने के लिए हमारे पास में आ जाता है। हेनरी फोर्ड के अंदर एक खास विशेषता पता है क्या थी? वो अपनी कंपनी में अपने स्टाफ से मिलने के लिए भी अपने स्टाफ को अपने केबिन में नहीं बुलाते थे। वो क्या करते थे कि जिस डिपार्टमेंट से बात करनी है उस डिपार्टमेंट में जाके बात करके अपना टाइम कंप्लीट करके जैसी बात कंप्लीट होती थी बैक टू अपने केबिन वापस आए थे। उनका यह कहना था कि कहीं जाकर आना मेरे हाथ में है, लेकिन किसी व्यक्ति के आ जाने के बाद उसको वापस भेजना मेरे हाथ में नहीं है। इसीलिए डिस्ट्रैक्शंस को अवॉइड करने के लिए मैं जाकर लोगों से मिलता हूँ। फ्रेंड्स, आज के माहौल में ना, व्यापार में अगर आप देखेंगे ना तो आपका प्रोडक्टिव टाइम बहुत कम है। हम कुछ भी काम कर रहे होते हैं, जरा सा टाइम मिलता है, फेसबुक का नोटिफिकेशन आता है, यूट्यूब का नोटिफिकेशन आता है, व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन आता है, हम तुरंत वहां पर रिप्लाई देना शुरू कर देते हैं, देखना शुरू कर देते हैं। ऑन ऑन एवरेज एक इंडियन पर्सन दो से तीन घंटे पर डे सोशल मीडिया पर टाइम किलिंग मशीन के रूप में यूज कर रहा है। तो आपको डिस्ट्रैक्शन को अवॉइड करना है, सारे नोटिफिकेशंस को ऑफ करना है, आपको फोकस करना है आपके प्रोडक्टिव टाइम पर। उसके बाद कैलकुलेट योर प्रोडक्टिव टाइम. अब ये क्या है, मैंने कहा आपको प्रोडक्टिव टाइम पर फोकस करना है। फ्रेंड, फोकस करना और उससे रिजल्ट ड्राइव करना दोनों अलग बातें हैं। उसके लिए जरूरी क्या है कि आप अपने प्रोडक्टिव टाइम को काउंट करें। Just have a stop watch. आप एक स्टॉप वॉच लें और उस स्टॉप वॉच का यूज करें। आप देखें कि कब कब आप लगातार काम कर रहे हैं। जब आप लगातार काम कर रहे हैं स्टॉप वॉच को ऑन रखें। आप किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को देखने में लग जाएं, स्टॉप वॉच को स्टॉप कर दीजिए। आप खाना खाने लग रहे हैं, आप किसी से बात अनवांटेड टॉपिक पर डिस्कशन कर रहे हैं तो स्टॉप वॉच को स्टॉप कीजिए। आप वॉशरूम गए हैं, अपना वो टाइम कैलकुलेट कीजिए कि कितना समय ऐसा है जब आपने प्रोडक्टिव टाइम किया है। तो आप ऑन एवरेज कहें मानेंगे कि जो लोग कहते हैं ना हम आठ से दस घंटे काम करते हैं, उनका एक्चुअल प्रोडक्टिव टाइम चार से पाँच घंटे का आता है। जब आप कैलकुलेट करेंगे तो अपने प्रोडक्टिव टाइम को इंप्रूव कर पाएंगे। दुनिया के सफल लोग अपने प्रोडक्टिव टाइम को इंप्रूव करते हैं और इंप्रूव करने के लिए वो डिस्ट्रैक्शन को अवॉइड करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है बिजनेस में।
तो फ्रेंड्स, ये सारी बातें जब आप अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करेंगे ना, अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करेंगे, तो आपको नई सफलता हासिल होगी। गुरु चाणक्य ने एक बात कही थी कि यदि सारा जीवन अनुभव करके चीज़ों को सीखने पर लगाएंगे तो एक जीवन कम पड़ जाएगा। ज़रूरत है अनुभवी व्यक्तियों से उनके द्वारा अर्जित किए गए ज्ञान को कम समय में हासिल करके अपने बिजनेस में, अपने प्रोफेशन में इंप्लीमेंट करने की। इसीलिए आप लोगों के लिए बिजनेस ग्रोथ स्ट्रेटेजी का बहुत एक्सपेंसिव कोर्स जो केवल ऑन डिमांड मैं लोगों को अवेलेबल कराता हूं, अनअकैडमी, ग्राफी बाय अनअकैडमी के साथ टाई अप करने के बाद वो कोर्स आपको मास वैल्यू में एट थाउजेंड रुपी में अवेलेबल है। अगर आप code METTAS M E T T A S use करते हैं तो आपको फिफ्टी परसेंट एडिशनल Discount मिलेगा और फोर थाउजेंड रुपी में आप उस कोर्स को एक्सेस कर पाएंगे। इसके अलावा आपके मन में यदि कोई भी प्रश्न है तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है उसको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।